नमस्कार, मैं एडवोकेट नरेश कुदाल आपका स्वागत करता हूँ अपने चैनल Vidhan ka Gyan पर। दोस्तों, हिन्दू विवाह अधिनियम, विशेष विवाह अधिनियम और भारतीय दंड संहिता यानी इंडियन पेनल कोड, तीनों में ही ये प्रावधान दिया हुआ है कि यदि कोई व्यक्ति अपनी पत्नी या पति के जीवित रहते हुए दूसरी शादी करता है तो ऐसा करना दंडनीय अपराध होगा। इस प्रावधान से संबंधित काफ़ी बातों के बारे में लोगों में काफ़ी असमंजस की स्थिति बनी रहती है, इसलिए आज के वीडियो में हम इसी सब्जेक्ट को ठीक से समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन वीडियो शुरू करने के पहले अगर आप चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए, ताकि नए आने वाले उपयोगी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। धारा 17 हिंदू मैरिज एक्ट और धारा 44 स्पेशल मैरिज एक्ट के अनुसार कोई भी व्यक्ति अपने पति या पत्नी के जीवित रहते हुए दूसरी शादी नहीं कर सकता, और अगर वो ऐसा करता है तो उसे धारा 494 ipc यानी इंडियन पेनल कोड के अनुसार दंडित किया जाएगा और साथ ही उसके द्वारा किया गया ऐसा विवाह शून्य होगा। और section 494 ipc में प्रोविज़न किया गया है कि अगर इस प्रकार से कोई व्यक्ति दूसरी शादी करता है तो उसे 7 साल तक का कारावास और साथ ही जुर्माने से भी दंडित किया जा सकेगा। इस अपराध से संबंधित कुछ प्रावधान इसे खास बनाते हैं, जिनमें से पहला है कि इस अपराध को नॉन कॉग्निजेबल और बेलेबल बनाया गया है। नॉन कॉग्निजेबल होने का मतलब ये है कि पुलिस ऐसे अपराधों के बारे में सीधे संज्ञान नहीं ले सकती और ना ही कोर्ट की परमिशन के बिना जांच कर सकती है। अगर किसी भी व्यक्ति को इस प्रकार की शिकायत है तो उसे संबंधित मजिस्ट्रेट के पास परिवाद पेश करना पड़ता है। हाँ, आंध्र प्रदेश केवल एक ऐसा राज्य है जिसमें इस अपराध को कॉग्निजेबल बनाया गया है और नॉन बेलेबल भी बनाया गया है। दूसरी खास बात यह है कि इस अपराध के संबंध में शिकायत केवल उस विवाह का पक्षकार कर सकता है, यानी ऐसा व्यक्ति जिसने दूसरी शादी की है तो उसका पहला पति या पत्नी ही ऐसी शिकायत मजिस्ट्रेट के पास पेश कर सकता है, अन्य किसी भी व्यक्ति को शिकायत पेश करने का अधिकार नहीं होता। यहाँ एक प्रश्न ये उत्पन्न होता है कि अगर किसी व्यक्ति की पहली पत्नी उसके दूसरे विवाह करने में आपत्ति नहीं करती है या फिर सहमति भी दे देती है तो क्या उस व्यक्ति का दूसरा विवाह मान्य हो जाएगा? तो इस बारे में कानूनी प्रोविज़न इस टाइप से हैं कि आईपीसी section 494 के अपराध की शिकायत उस व्यक्ति का पति या पत्नी कर सकते हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि पहले पति या पहली पत्नी को उस बारे में सहमति देने का कोई अधिकार हो या पहली पत्नी से सहमति लेके अगर कोई व्यक्ति दूसरी शादी करता है तो वो अपराध ना हो। हर स्थिति में दूसरी शादी को अपराध ही माना जाएगा और दूसरी शादी को शून्य ही माना जाएगा, भले ही पहली पत्नी ने उसके लिए सहमति ही क्यों ना दे दी हो। दूसरी तरफ इस अपराध की शिकायत करने के बारे में कोई भी लिमिटेशन नहीं है।
इसलिए कोई भी व्यक्ति अगर दूसरा विवाह करता है तो उसका पहला पति या उसकी पहली पत्नी कभी भी भविष्य में शिकायत कर सकते हैं और ऐसे व्यक्ति पर धारा चार सौ चौरानवे आईपीसी का केस चलाया जा सकता है। इसलिए ये भ्रम कभी भी नहीं रखना चाहिए कि अगर पहली पत्नी से स्वीकृति प्राप्त कर ली जाए या पहली पत्नी सहमत हो जाए तो दूसरी शादी की जा सकती हो और ऐसा करना अपराध नहीं होगा, बल्कि ऐसा करना अपराध भी होगा और दंडनीय भी हो सकेगा। दोस्तों, इसी सब्जेक्ट पर तीन और सवाल कॉमनली पूछे जाते हैं। उनमें से सबसे पहला तो ये है कि क्या दूसरी पत्नी को भरण पोषण का अधिकार मिलेगा? इस बारे में सुप्रीम कोर्ट का मत एकदम क्लियर है और सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि दूसरी पत्नी और उसकी संतान भरण पोषण प्राप्त करने के लिए अधिकारी होंगे, चाहे ऐसी शादी शून्य ही क्यों ना हो। दूसरा सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला सवाल ये होता है कि अगर दूसरी शादी वॉइड होती है तो दूसरी शादी से अगर कोई बच्चा हो जाता है तो उस बच्चे की स्थिति क्या होगी? क्या उस बच्चे को वैलिड माना जाएगा या अधर्मज माना जाएगा? इस बारे में प्रोविज़न हिंदू मैरिज एक्ट की सेक्शन 16 में और स्पेशल मैरिज एक्ट की सेक्शन 26 में दिए गए हैं, जिनके अनुसार भले ही शून्य विवाह से कोई संतान क्यों ना हुई हो, ऐसे बच्चे अपने माता-पिता से वे सारे अधिकार क्लेम कर सकते हैं जो एक लीगल मैरिज से हुए बच्चे क्लेम करने की स्थिति में होते हैं। लेकिन यहाँ पर ध्यान में रखने वाली बात यह है कि अपने माता और पिता के अलावा वो बच्चे किसी और से ऐसे अधिकार क्लेम नहीं कर सकते जो अगर वो बच्चे धर्मज होते तो क्लेम कर पाते। तीसरा सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला सवाल ये है कि अगर किन्हीं विवाह के पक्षकारों का यानी पति पत्नी का डिवोर्स केस चल रहा है और उसकी पत्नी उसके साथ में नहीं रह रही है, तो क्या वो पति Live-in-Relationship में किसी और स्त्री के साथ में रह सकता है? और अगर पहली पत्नी इसका विरोध करती है तो इसके क्या रिजल्ट होंगे? इसका जवाब सकारात्मक है, क्योंकि ऐसी स्थिति में Live-in-Relationship में रहने में कोई परेशानी नहीं है। पहली पत्नी के पास ज़्यादा से ज़्यादा ऑप्शन ये होता है कि वो पति के जारता की स्थिति में रहने के आधार पर भी तलाक की मांग कर सके और Maintenance क्लेम कर सके। इसके अलावा अन्य कोई क्लेम पहली पत्नी नहीं कर सकती है। सुप्रीम कोर्ट ने भी ये माना है कि भारत में कोई भी ऐसा मौजूदा कानून नहीं है जो दो वयस्क व्यक्तियों को साथ में रहने से रोकता हो। दोस्तों, उम्मीद है दूसरी शादी यानी बाइगेमी के कॉन्सेप्ट को आप अच्छी तरह से समझ पाए होंगे। इसके अलावा भी आपके अगर कोई सवाल हो या आपको अपने किसी मामले के बारे में मुझसे राय लेनी हो तो आप स्क्रीन पर ऊपर दिखाए गए नंबरों पर कांटेक्ट करके कॉल बुक करवा सकते हैं। ऐसी ही उपयोगी जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में।